नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Dabangg Lawyer यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं आपका दोस्त एडवोकेट हर्षवर्धन देशमुख फ्रॉम पुणे महाराष्ट्र। तो दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है Regulating Act of 1773। इस Act के बारे में हम जानकारी लेंगे, इसके प्रमुख प्रावधान क्या है, इसका, इसके significance क्या है, हम सभी की जानकारी इस वीडियो में देंगे, अ, लेंगे। Regulating Act 1770 ब्रिटिश शासन द्वारा भारत में प्रशासन, प्रशासन को सुधारने के उद्देश्य से पारित किया गया एक महत्वपूर्ण कानून था। यह Act British East India Company के भारत में बढ़ते प्रभाव और उसके प्रशासनिक कार्यों में भ्रष्टाचार को नियंत्रित करने के लिए लाया गया था। इसके मुख्य प्रावधान इस प्रकार थे। तो दोस्तों, Regulating Act एक ब्रिटिश द्वारा पारित Act था। अ, जो East India Company थी उनके जो प्रशासनिक कार्य थे उनमें भ्रष्टाचार बढ़ रहा था और उनके फंक्शंस को कंट्रोल करने के लिए ये Act लाया गया था, इसमें रेगुलेट, रेगुलेट करने के लिए। तो इसके मुख्य प्रावधान, इसके की Provisions, अ, थे जो हम देखेंगे। फर्स्ट, Governor-General की नियुक्ति। इस Act के अंतर्गत बंगा-, बंगाल का गवर्नर को Governor-General of Bengal बनाया गया। यहाँ पर सिर्फ नाम चेंज हुआ है। बंगाल का गवर्नर था उसको सिर्फ Governor-General of Bengal कहा गया, सिर्फ नाम चेंज किया। जो भारत में सर्वोच्च प्रशासनिक अधिकारी था, जो कि टॉप मोस्ट, अ, क्या बोलते हैं, ऑफिसर, ऑफिसर था। पहले Governor-General थे Warren Hastings, ठीक है। Governor-General के साथ चार सदस्यों की एक काउंसिल बनाई गई थी जो प्रशासनिक निर्णयों में सहायता करती थी। तो Governor-General of Bengal को, अ, हेल्प करने के लिए और चार सदस्यों की एक परिषद, एक काउंसिल बनाई गई थी। फिर नेक्स्ट प्रोविजन था Supreme Court की स्थापना। मुख्य प्रावधान, दूसरा मुख्य प्रावधान क्या है, Supreme Court की स्थापना। इसमें क्या हुआ, कोलकाता, Calcutta, तब का Calcutta, अब का कोलकाता, उसमें एक Supreme Court की स्थापना की गई जिसमें एक मुख्य न्यायाधीश और तीन अन्य न्यायाधीश थे, एक न्यायाधीश और तीन अन्य न्यायाधीश, ऐसी एक Supreme Court की स्थापना कर, कर, कर दी गई। कहाँ, Calcutta में। यह कोर्ट ब्रिटिश नागरिकों और कंपनी के कर्मचारियों पर न्यायिक अधिकार रखती थी। अब यहाँ पर जुरिस्डिक्शन किन किन लोगों पर है, ब्रिटिश नागरिक और कंपनी के कर्मचारी। फिर है Madras और Bombay की अधीनता। नेक्स्ट प्रावधान है बम्बा, Madras और Bombay की अधीनता। इस Act के द्वारा Madras और Bombay प्रेसिडेंसी को प्रशासनिक दृष्टि से बंगाल की Governor-General और उसकी काउंसिल के अधीन कर दिया गया। इसका उद्देश्य बंगाल में केंद्रीय नियंत्रण को मजबूत करना था। तो यहाँ पर एक सेंट्रल, अ, मतलब बंगाल प्रेसिडेंसी थी, Madras प्रेसिडेंसी थी, बम्बई प्रेसिडेंसी थी। अब जो बंगाल प्रेसिडेंसी थी, ठीक है, वो क्या हो गई, सर्वोच्च बन गई। उसके नीचे Madras और बम्बई प्रेसिडेंसी आ गई। मतलब बंगाल किसको नियंत्रित करेगा? Madras और बम्बई प्रेसिडेंसी को नियंत्रित करेगा। फिर एक कंपनी के मामलों में हस्तक्षेप। नेक्स्ट प्रावधान क्या है? कंपनी के मामलों में हस्तक्षेप। ब्रिटिश सरकार को East India Company के मामलों मामलों पर अधिक नियंत्रण प्राप्त हुआ। जब उन्होंने Act पास पास किया, पारित किया, तब ब्रिटिश सरकार को क्या हुआ? अधिक नियंत्रण प्राप्त हुआ। किस पर? British East India Company पर। ब्रिटिश संसद ने कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को अपने कार्यों की जानकारी देने के लिए बाध्य किया। अब जो ब्रिटिश संसद था, जो जो कि कहा था ब्रिटेन में, इंग्लैंड में था, और जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स थे कंपनी के, उनको क्या कहा कि आप जो काम करेंगे, जो कंपनी के अफेयर्स होगी, उस, उसकी जानकारी आप कहाँ देंगे? ब्रिटिश संसद में देंगे। कौन देगा? Board of directors of British East India Company. क्या करेंगे? कार्यों की जानकारी देगी। किसको देगी? ब्रिटिश संसद को देगी, और उसके लिए क्या है? बाध्य है। फिर है भ्रष्टाचार पर नियंत्रण। इस Act ने कंपनी के अधिकारियों द्वारा किए गए भ्रष्टाचार और दुरुपयोग को रोकने के लिए उपाय किए। कंपनी ने अधिकारी अब सीधे संसद को रिपोर्ट करते थे। कंपनी के अधिकारी अब सीधे संसद को रिपोर्ट करते थे, क्योंकि उनको क्या करना था? भ्रष्टाचार को रोकना था, दुरुपयोग जो पावर है उनके पास उसके दुरुपयोग को रोकना था। नेक्स्ट प्रावधान है प्रशासनिक सुधारों की शुरुआत। यह Act ब्रिटिश संसद द्वारा भारत में प्रशासनिक और न्यायिक सुधारों की शुरुआत सुधारों की शुरुआत थी। इसके बाद कई और कानून और सुधार सुधार किए गए, जिनका उद्देश्य भारत में कंपनी के शासन को अधिक उत्तरदायी और पारदर्शी बनाना था। तो प्रशासनिक सुधारों की शुरुआत इस Act से भारत में हुई। अब इस Act का महत्व क्या था? Regulating Act 1773 ने East India Company के भारत में शासन को नियंत्रित करने और ब्रिटिश सरकार के हस्तक्षेप को बढ़ाने की दिशा में पहला कदम रखा था। तो जब इन्होंने Act किया, एक Act पास हुआ, तो उसने क्या किया, जो मोर पावर थी, पावर थी किसको दी? ब्रिटिश गवर्नमेंट को दी। East India Company की जो पावर थी बहुत सारी, वो ब्रिटिश कंप हमारे ब्रिटिश गवर्नमेंट को दी। रेगुलेट करने का काम इस Act ने किया, किसको? East India Company को। इसके बाद भारतीय प्रशासन और न्यायिक प्रणाली में और भी कई सुधार हुए, और उसके बाद भी बहुत सारे सुधार होते गए, जो कि हम अगले Act मतलब वीडियो में देखेंगे पिट्स India Act 1784 की। तो I hope जो Regulating Act 1773 है आपको समझ में आया हो। इसकी पीडीएफ नोट आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, लिंक्स डिस्क्रिप्शन में है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर करिए, और ऐसे ही मोर इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए for the constitutional history, for Indian polity के वीडियोस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।